मस्कार दोस्तों रागोसर के यूट्यूब चनल पर आपका एक बाद फिर्जा स्वागत है देखिएगा आज गंगा नदी रिवर को आगे बढ़ाएंगे जो गंगा नदी का आप वाच्छित है उसको देखेंगे गंगा नदी के जो महत्वपूर फैक्ट हैं उसको देखें आपके लिए महत्वपूर है वह सारी बातों के हम चर्चा करने रहा है देखिए गंगा नदी की बारे में जो हम पढ़ेंगे उसमें आप जानते हैं कि गंगा नदी भारत में एक पवित्र नदी है और ये भी जानते हैं कि सन दोजार आठ में इन्हें राश्चिन अदी का दर्जा दिया गया था राश्चिन अदी का दर्जा कंगा नदी को दोजार आठ में दिया गया 2014 की बात करें तो इनके लिए इनकी शुद्धी करण के लिए एक प्रगाम चलाया गया यूजना चलाई गयी जिसे कहा गया नमामी गंगे यूजना गंगा के शुद्धी करण सम्मंदित है जोकी 2014 में चलाया गया इसी नदी पर आप जानते हैं उन्हें इस सो पचासी दर बात करें तो गंगा नदी के शुद्धी करण के लिए गंगा एक्शन प्लान भी प्लादम किया गया भारत की पवित नदी 2008 में इन्हें राश्री नदी के दर्जा दिया गया 2014 में नमामी गंगे यूजना प्लादम की गयी इसी नदी से इनके शुद्धी करण के लिए हलागे हम जानते हैं वारत गंगा नदी को इन्शान के रोप में दर्जा दिया गया है गंगा नदी की बात करें तो इस नदी का जल होता है इस जल में स्वता सुद्धी करण की शमता होती है इसमें ऑक्सिजन को वान करने की शमता भी होती है ऑक्सिजन इसमें रता है यह इसकी अधुद्ध शमता है जहां तक गंगा जल के शुद्धी करण की बात होती है हम जानते हैं कि प्राशीन काल से इसकी जो पौर रेत्ता है वो बनी हुई है अंग्रेजों काल में देखा गया कि गंगा नदी का जल उनके लिए बहुत यूप्योगी शाबित हुआ क्यूंकि जो अग्रेज भारत आते थे वह आपस आते थे तो इस लंबी यात्रा के लिए गंगा के जल का ही उपयोग करते थे क्योंकि जो गंगा का जल होता है इसमें एक वायरस आजाता है इसे करते हैं बैक्टेरियोफेज यह ऐसा वायरस है जिससे गंगा के जल में किड़े नहीं पड़ते हैं तो यह वैक्टिरियो फेज काफी महत तो पूंची यह वायरस है जिससे गंगा का जल प्रदोशिक नहीं होता है काफी गंगा नदी हमारे लिए बहुत महत तो पूंण है गंगा के बात करें तो गंगा नदी भारत के पांच राजर बहते हैं हम जानते हैं उत्तराखंड उत्तर प्रदेश बिहार थोड़ा सजार कंड में भी जाती है और पश्री मंगा तो गंगा भारत के पांच राज्यों में अब वाहित होती है उत्तराखंड उत्तर प्रदेश बिहार जारफंड और पश्री मंगा इसकी अरावान हम देखें तो गंगा प्रदेश का जो जल है उसमें जो जल धार करने की श्रमता अगर देखें तो उसमें कुछ नदियां ऐसी हैं जो नेपाल से होके आती हैं भारत में आती हैं नेपाल और भारत और बांगला देश तीन देश ऐसे हैं जिनके जल से इनके जो छेत्र हैं वो पवित्र होते रहते हैं गंगा की पवित्रता है हम जानते हैं हमें भी जानते हैं कि गंगा में दो जगाए ऐसे हैं गंगा नधी पर जिसमें एक हरिद्वा और प्रयार राज एक उत्तर खेंड में और दूसरा उत्तर प्रदेश में यह दोनों ऐसे अस्खल हैं पवित्र अस्खल जहां पे कुमखा मेला भी लगता है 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 हलाकि इसी साहय नदी जो च्छिप्रा है इसकी साहय नदी यमुना यमुला नदी चंबल और चंबल साहय नदी है च्छिप्रा उस पर भी एक कुमवन लगता है उज्जय में तो बात करते हैं गंगा नदी के उद्गम की और उसके पूर्या पवाशेत्त की चीजों को हम लोग क्रमब तरीके से देखेंगे और देखेंगे किस तरह से गंगा नदी भारत में मौत पूर्ण है इसे करते हैं गंगोत्री ग्लैसियर इसे गंगोत्री ग्लैसियर से गंगा नदी का उद्गम होता है जहां पर यह भागे रथी के नाम स्काल जाती है भागे रथी यहां से उद्गम इनका होता है चीजों को हम देखेंगे अराम से तो गंगोत्री जो ग्लैसियर है वहां से भागी रती नदी को उत्पत्तिव होती है यह नदी आगे बढ़ती है उत्तरा खंड में और इसमें एक नदी आके मिलती है जिस नदी का नाम है अलग नंदा नदी अलग नंदा नदी इस भागी रती नदी में आके मिलती है जब अलग नंदा इसमें आके मिलती है जिस अस्थान पर उसे कहा जाता है देव प्रयाग अलग नंदा नदी में एक नदी आके मिलती है इस नदी का नाम है धौली गंगा इसमें जहां के मिलती अलग नंदा में उस नदी का उस अस्थान का नाम है बिश्रू प्रयाग ठीके फिर अलग नंदा नदी में एक नदी आवरा के मिलती है इसका नाम है नंद की नदी यह जहां के मिलती है उस अस्थान का नाम है नंद प्रयाग अलग नंदा नदी में एक नदी आवरा के मिलती है इस नंदी का नाम है पिंडार नदी पिंड़ा नदी के लिए सिवस निकलती है और यहां आकर मिलती है जिस अस्थान पर उसस्थान का नाम है करण प्रयाग की इसे का जाता है कर प्रयाग कि अलग नदा नदी में एक नदी हो रहा की मिलती है जिनका नाम है मंदा किनी, मंदा किनी नदी आला नंदा में जहां मिलती हैं, उसे कहा जाता है रुद्ध प्रयाद, तो यह जो है यहाँ पे आपको पांच प्रयाद दिखाई दिएंगे, यहां देखिएगा, विशु प्रयाद, कड़ नंदा प्रयाद, कड़ प्रयाद, रुद्ध प्रयाद और देव प्रयाद, यह सारे प्रयाद आपको उत्रा खंड राज में दिखाई दे रहे हैं, अगर इसके आगे बढ़ते हैं तो गंगा रधी जब देव प्रयाग से आगे बढ़ती है तो एक राग अस्थान पढ़ता है जिसे कहा जाता है हरिद्वार अगर आप जानते हैं कि हरिद्वार में कुम्ब लगता है भारत में जो चार जगव लगता है उसमें द्वार भी प्रमुख है तो हरिद्वार के बात इस नदी को गंगा नाम दिया जा रहे है इसे कहा जाएगा गंगा अगर बात करें तो यहां पर यह जब उत्तर प्रदेश राज में पहुंचती है तो यहां पर एक जगह है उसका नाम है गढ़ मुक्तिक्स्वर यहां पूछते हैं इसके बाद यह उत्तर प्रदेश में प्रवेश्ट कर जाती है अगर हम बात करें आगे तो आगे इस पर एजगा पड़ेगी जिसका नाम है कन्नोज अगर हम करनोज की बात करें एक नदी है जिसका नाम है राम गंगा नदी इनका उद्गम भी उत्तरा खंड राज में होता है और यह नदी भारत में 29 से उत्तर प्रदेश से प्रवेश्ट करती है उत्तर प्रदेश का जो बिजनोर है वहीं से राम गंगा नदी उत्तर प्रवेश्ट करती है उत्तरा खंड में इसी नदी पर जो कारवेट पार्ग है इस्तित राम गंगा नदी पर कारवेट पार्ग इस्तित राम गंगा नदी कारवेट पार को दो भावागों बाठते हुए आगे बढ़ती है नदी कारुबेट्रेट्पार कुद दूर्वागौ बारती हैं और आगे बढ़ती है तो विजॅल यहांप पड़ेगा बीजौल कि अपिसनोल के बाद यह मलब घृस्थ में उत्तर-प्रिस विजर यही पे दहह देशर के उ warm नंवाट करें अब हम आगे बात करते हैं तो देखते हैं इसके बाद करनोज के बाद आगे बढ़ते भी इन अधी पहुंचाती हैं प्रयाग जानते हैं सभी तित्पों कर आजा है इस खाण से इसी प्रयागराश करते हैं तो हम जानते हैं कि इसी गंगोत्री के पारलल एक और ग्लेसियर है जिसका नाम है बुंदर्पुच या यमनुत्री ग्लेसियर बुंदर्पुच नामपस्थान यमनुत्री ग्लेसियर वहां से यह नदी निकलती है जिसका नाम है यमुना नदी यमना नदी उत्तराखेंड में यह मुनुत्रीस निकलने के बाद आगे बढ़ती है तो यह नदी जो है हर्याड़ा दिल्ली आगरा इटावा जानते हैं मतुरा भी इस नदी के जारे था हर्याड़ा दिल्ली मतुरा आगरा आगे बढ़ते हुए इनदी शेली आती हैं तो हम देखते हैं कि इटावा के पास इसमें एक नदी आके मलती हैं इस नदी का नाम है शंबल नदी दहिए अभी तक हमने देखा कि जो गंगा नदी हैं इनकी एक सायक नदी हैं इनकी जो सबसे पहली सायक नदी थी उसका नाम था राम गंगा सायक नदियां वो नदी होती हैं जो किसी और भाग से आकर इस नदी में मिल जाती हैं जो नदियां उस मुख्य नदी में आके मिलती हैं उन नद्यों कहा जाता है सायक नदी इसकी अराम जो नदियां उस नदी से निकल कर दूर जाती है उन्हें कहा जाता है वितरीका ज्यान दीजेगा तो सायक नदी में जैसे हैं पहली राम गंगा इसके बाद दूसे जो नदी हैं उनका नाम है यमुना गंगा के सबसे लंबी सायक नदी है और यह जानते हैं इलहाबाद में आके मिलती है अगर हम वितरीका भी बात करें तो गंगा नदी की जो वितरीका है उसका नाम है हुगली खूले जी है तो देखिए काई इसके दूसरी साय नदी है गंगा की पहले तो होलेगा और दूसरी है यमुना इसकe सबसे लंबी साहक रदै यमुना की बात करें तो यम्मना नदी की वी एक साहक नदी है जिसका राम है चांबल अभी हमने देख और पाव निकलती है यहां से निकलती है और यहां से निकलती है आगे बढ़ते हुए यह नदी इटावा के समेख जाके जमना मिल जाती है चंबल नदी से संब्सक्राइब कोश्चन आते हैं कभी कभी कि चंबल नदी जो है कि विशेस्ता है कि चंबल नदी बहुत ज्यादा अपर्दन कर दी अपर्दन दो तरका होता है एक होता हैे गली ओपर्दन एक होता है लेयर अपर्दन तो तो चंबल नदी जो अपर्दन करती है उसे करते हैं गुली अपर्दन समझेगा इसमें चंबल नदी इतना अधा अपर्दन करती है इस नदी में इतने गढ़्धे बन जाते हैं वह गड़ी जो है ठाकों के लिए जो चंबल घाटि है उसके लिए वह अच्छा स्थान हो जाता है उन्हें राकों के घाटि ही कृते हैं हम जानते हैं में कुछ विशेशं स्ता के स्थयां होती और हुं- कम पो गंगा के सहाय नदी है चंबल वाद यहुना और यहुना के सहाय नदी है चंबल ठीक है इसकी आप देखते हैं कि चंबल नदी में भी एक नदी आके मिलती है इस नदी का नाम है छिप्रा नदी कि छिप्रा नदी हम जानते हैं उज्जैन के समीप से निकलती है और इसी नदी पर छिप्रा नदी पर हम जानते हैं कि उज्जैन में कुम्भ लगता है इसी नदी में उज्जैन में कुम्भ लगता है तो हम देखें कुम्भ जो है भारत में देखें तो गंगा नदी पर अगर देखें तो एक तो हरिद्वार उज्जयन और प्रयाग राजी चर्षा हम करेंगे अभी यहां पर लगता है फिर देखते हैं अगर हम कि शिप्रा नदी की बात करें अगर यहां पर देखनें फिर से गंगा कि साय के हुना या मुणा कि साय चंबल और चंबल साय नदी हो जाती है शिप्रा तो यमना नदी यमनुत्रिस निकलती है और आगे बढ़ते हुई इटावा तक पहुंची इटावा के बाद और हम चलें तो यह जगह पढ़ता है हमीरपूर और हमीरपूर में ग्रदी आकि से मिलती है जिस नदी का नाम है बेतवा नदी हमीरपूर में आके हमीरपूर में गंगा से आके स्वार्य यमुना से आके मिलती है इसके बाद देखनादी और मिलती है यमुना में बादा में इस नदी का नाम है केम नदी तो केम नदी यमुना की सहाग नदी है यमुना नदी गंगा में अगर हम बात करें तो दाहिनी और से मिलती है हाला की गंगा की पहली सहाग नदी जो होती है वह है राम नदा इसके मद बाद के बाद यमुना नदी जाके यमुना नदी प्रियागराज में गंगा से मिलती है तो देखें आप प्रयाग राज है मत लगता है वह दूसरी जगह पे छिप्त र नेती उस अबह संदर भी एक हैali हैं टिस अमud देखा कि अंध्य इना सैंड है प्रियाराज के बाद जब उंगा नदी आगे बढ़ती है तो इस नदीव में एक और नदी आगे मिलती है जिनका नाम है गोमती नदीव जो गोमती नदी है हम जानते हैं कि यह पीली भीट से निकलती है पीली भीट से उत्तरप्रदेश में पीली भीट से निकलती है और आगे आकर यह मिलती है गंगा नदी में इस नदी की नारे दोर शहर स्थित हैं इसमें से हम जानते हैं गोमती में नारे एक शहर है लखनवू और दूसरा है जॉनपूर इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो जो दूसरी नदी आती है मिलती है इसमें गोमती के बाद यह नदी थी गोमती नदी गोमती के बाद एक रदीश में और आकर मिलती हैं देखिए जो प्रिविग गोमती नदी है यह बलिया के पास इसमें मिलती है गोमती के बाद अगली नदी आती है अगर इसमें बात हम करें तो एक नदी आती थी शार्दा और एक नदी थी करनाली नदी जिसको की घाघरा के नदी भी कहा जाता है और इधर से यह शार्दा यह नदियां इसमें बारा बंकी में आपसे मिलती हैं और आगे बढ़ते हुए आती हैं गंगा में और छप्रा में मिलती हैं हुआ है ठीक है नेक्स्ट अकरम बाते हैं वाहिए और से जो अगली देश में आके मिलती हैं उस नदी का नाम है गंडग गंडग नदी तो गंडग नदी जो है यह इसमें नेपाल से आती हैं नेपाल में गंडग नदी को नारायनी भी का जाता है तो यह नदी आके मिलती हैं इसमें वह हो है गंडग जहां मिलती हैं उसे कहते हैं सो इंपुर। इसके बाद अगर हम बात करते हैं नीचे से पटना के समीक ही देगे पटना के समीक इसमें एक नदी आके मिलती हैं इस नदी का नाम है सोन नदी हम जानते हैं कि सोन नदी का अगरुक के उधवक हैहने होता हैे वह मंद्रपरदेश और जो करना का बटन है वहां पर जो अमर्गर गलती वह हैं जब्कि यह नदी जो है उत्तर की हो जा रहे हैं यानि की गंगा नदी के दर्शेर्ट से आ रही है और यह उत्तर की हो जा देए और इस नदी के नाम है शोन", शोन नदी गंगा नदी मिलती है सोन नदी की एक साहेट नदी है जिसका नाम है रिहंद नदी पर हम जानते हैं एक बांध बनाया गया है इस बांध का नाम है बांध पर एक जील है जील का नाम है गोविंद सागर जी गोविंद बल्लप पंध जील और इसी जील पर एक बांध बनाया गया है उस बांध का नाम है रिहंद बांध तो गोविंद बल्लप पंध जील पर रिहंद नदी पर एक बांध बनाया गया है रिहंद बांध आगे हम बढ़ते हैं इस नदी के तो इस पेक नदी और आके मिलती है जिसका नाम है खोशी नदी कोशी आती है नेपाल से यह भी होके आती है और यह नदी अपने रास्ते को बदलने के लिए प्रशिद्ध से इस नदी मैं अगर हम बात करें तो रास्ता परिवर्थत करन्ने की बहुत च्शंता होती हैं इसकारव से इस नदी को बिहार का शोक का जाता है है विखार का शोर है तो भी रबात करें तो यह कंडिम कोशी न्यदी भाद अलाके चूरा है कि नहीं कोशी वाद अगर हम बात करें लोन इसका नाम करें युका zen hp महानन्दा नदी अगर देखें तो गंगा नदी में बाय से आके मिल रही इसके बाद आके बढ़ते हैं तो यह नदी जो है गंगा नदी है आके बढ़ते हुए जब यह पसी मंगाले पहुंचती है तो यहां पर इनकी दो धारा हैं यह दो एक वहां पस्षी मंगाल में जाती है जबकी दूसरी जाता चले जाती है बंगला देश में शेदर पस्डी बंगाल है और पसी मंगाल में इस नदीव कहा जाता है जो जाले इतला इंकी उसे कहा जाता है हुगली अधिक हुगली नदीक के रूप में और जहां लूदिश में गंगा गई उन्हें कहा गया बंगलादेश में पदमा पत्मा रधी बंगलादेश में गंगा को ही कहते हैं इसमें रधीया या मिलती हैं ब्रहपुत्र ब्रहपुत्र जिसकी बंगादेश में जमना कहा जाता है। जाहिए जाकर बंगाले खाड़ें गरती हैं। और वोग दोनु दोनों दाओं मिलकर प्रह्मापुत्र और ङंगा यानिकि पदमा बंगलादेश में बंगालगार ओंस्द्रेशुझी में विस्टू का आजय कहा जाता है जबकि एक मात्रपूर नदी है जिनका नाम है दामोदर नदी दामोदर नदी गंगा की हुगली की एक सहाग नदी है जो हुगली में जाके मिलती है हुगली नदी किनारे अगर देखें तो कलकत्ता हाबडा जैसे सहर इसके बाद यह जाके बंगाल खाड़ी में गिरती देखिए अगर हम बात करें गंगा नदी की तो गंगा नदी पर यहां प्रयाग आज है लहावाद यहां से लेकर यह जो कलकत्ता है लगभग इसकी दूरी जो कि 1620 किलो मीटर है यहां पर यह डवलू वन अर्थार राष्टी जलमार्ग वन इस दिन यह है इलहावाद से कलकत्ता के निगर जो है वहीं पर जगह है हल्दिया थ्रॉस आगे हल्दिया यहां यहां इसको कि अटाए जेती है हल्दिया इलहावास से हल्दिया तक जो राष्टी जलमार्ग आता है उसे कहा जाता है यहां डवलू वन तो यह जो गंगा रदी हैं इसे समझत कोश्चन जो अगर हम बात करें तो जो महत्रुकूर्ण कोश्चन है उसमें देखा जाए और यहां तो गंगा नदी का जो उदगम है यह गंगोत्री ग्लेसियर से होता है इसकी जो पहले सहाय नदी है उनका नाम है राम गंगा इसके बाद जो दूसरी सहाय नदी है उनका नाम है यमुना जो है जहां इसके बाई और मिलती है वहीं पर राम गंगा जो राम गंगा है वो बा वहीं पर जो घागरा नदी है यह सबसे अधिक जलब्राण करने वाली सहाग नदी है यह नदी है घागरा गागरा के बाद गंडग कोशी मानंदा यह इसकी सहाग नदी है गंगर चीक है तो गंड़ा समझते जो कोशन बंते हैं वह कोशन आप इसको ध्यां से देखते चलेंगे यहां देख करनोज है हम जानते हैं कि जो करनोज है करनोज को इत्र नगरी भी कहा जाता है इत्र इत्र जो था हम जानते थे कि इत्र की खोज जो है नूर जहां की माता आस्वत बेगम ने किया था इसे कर्णोज को इत्र नगरी कहा जाता है और यह जो है कर्णोज यहीं पर रामंगा नदी मिलती है चीखें गंगा नदी में हम अक्सर देखते हैं डॉल्फिन मिलती है दिखाई देती है चंबल नदी अगर बात करें तो यहां पर घड़ियाल का पर पाये जाते हैं घड़ियाल कि अबर कंटक आप जानते ही है ठीक है तो इसको गंगा नदी को आप देखें हम जो सुन्दर और डेल्टा का भाग है इसको प्रमपूत नदी के साथ देखेंगे ओके थैंक्यू